सिंगरौली जिले में स्टोन खदानों पर प्रशासन की ताबड़तोड़ कार्रवाई चल रही है। प्रशासन के मुताबिक स्टोन खदानें नियमानुसार काम नहीं कर रही हैं, जिससे ग्रामीणों को काफी तकलीफ हो रही है। अभी तक 11 खदानों को सीज कर दिया गया है। सिंगरौली जिले में 100 से अधिक स्टोन खदानें चल रही हैं, जहां नियम और कानूनों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। खदानों में बाउंड्री वॉल ऊंची हाइट की नहीं है। वहीं प्लांटेशन न करने से आसपास के इलाकों में एयर और वाटर भी बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है। साथ ही आसपास के ग्रामीणों का घरों में रहना मुश्किल हो गया है। हैवी ब्लास्टिंग के चलते गांव में कई जगह पत्थर गिर रहे हैं। वहीं धूल के गुबार से पर्यावरण को भारी नुकसान हो रहा है। एनजीटी के आदेश पर कलेक्टर अरुण कुमार परमार ने खनिज विभाग के साथ पर्यावरण नियंत्रण बोर्ड के अधिकारियों की जॉइंट टीम गठित की और जांच के निर्देश दिए। जांच टीम ने एक्शन लेते हुए तत्काल 11 स्टोन क्रैशरों को नियमों का पालन नहीं करने पर सीज कर दिया, जिससे जिले में हड़कंप मच गया। वहीं कुछ और स्टोन खदानों के बंद करने की कार्रवाई जारी है।
की एक टीम बना करके जिले में स्थापित समस्त अंठावन क्रशरों की जांच कराई गई और लगभग एक सौ छह खदानों की जांच कराई गई है, जिसमें पर्यावरण के मानकों को सही ढंग से मौके पर न पाए जाने के कारण क्रशरों में सात क्रशरों को भी तत्काल बंद किया गया है और सात खदानों को भी बंद करने की कार्रवाई की गई है। अभी आने वाले समय में और भी क्रशरों को और खदानों को बंद किया जाएगा, जिनमें भी माननीय एनजीटी और पर्यावरण के शर्तों का जो उल्लंघन किया गया है अथवा मानक सही नहीं पाए गए हैं। सारी रिपोर्टें आ गई हैं, सब परीक्षण उपरांत सभी में।
आप देख रहे हैं dakhal News.